Life plus औरतों के स्वस्थ टॉनिक है। इसका इस्तेमाल होता है Leucorrhoea के मामले में, अनियमित मासिक धर्म के समस्या में और भी दूसरे समस्याओं के लिए भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। अगर हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और भी आयुर्वेदिक दवाओं के बारे में जानने के लिए। चलिए जानते हैं इस दवा को कितनी बार लेना चाहिए और इस दवा को लेने से क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकता है और इस दवा में क्या-क्या सामग्री डाला गया है। Life plus syrup 450 ml के बोतल में मिलता है। इसमें शामिल है अशोक, लोहरा, पियंगू, श्वेत चंदन, कृष्णा जीरा का उलट कंबल, अनंत मूल, द्राक्षा और भी बहुत सारे सामग्री मिलकर बना है। चलिए जानते हैं इस मेडिसिन का और किन किन समस्याओं के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Leucorrhoea इस रोग से ग्रस्त महिलाओं के योनि से बहुत ज्यादा मात्रा में सफेद बदबूदार पानी निकलता है, जिसे वेजाइनल डिस्चार्ज कहते हैं। इस परेशानी की वजह से महिलाओं का शरीर दिन ब दिन कमजोर होने लगता है। इस बीमारी में Life plus syrup का यूज करने की सलाह दी जाती है। मेनोरोजिया की समस्या होने से भारी रक्तस्राव के कारण सैनिटरी खून में बहुत अधिक भीग जाता है। एक या अधिक टैम्पोन या पेट हर घंटे कोई घंटों तक बदलना पड़ता है। मासिक धर्म जो सात दिनों से अधिक समय तक रहता है, रक्त प्रवाह बड़े थक्कों के साथ होने लगता है। ज़्यादा रक्तस्राव के कारण कुछ भी काम करना नामुमकिन हो जाता है। सांस फूलने लगती है, साथ थकान महसूस होने लगता है, चक्कर आने लगते हैं। इस समस्याओं से राहत पाने के लिए Life plus syrup को लेने की सलाह दी जाती है। महिलाओं में डिस्मेनोरिया होने से पेट और पेट के निचले हिस्से में ऐंठन दर्द जो गंभीर तीव्र हो सकते हैं। पेट में दबाव महसूस हो सकता है, दर्द जो पीठ के निचले हिस्से थाइज और पैरों तक फैल सकता है। जब ऐंठन गंभीर हो तो ये लक्षण शामिल हो सकता है। ढीला मल, मतली और उल्टी, सिर में दर्द। डिसमेनोरिया में दर्द आमतौर पर पीरियड से एक से तीन दिन पहले शुरू होता है और पीरियड के शुरुआत में 24 घंटे बाद और दो से तीन दिनों में शांत हो जाता है। ऐसा हर महीने होता रहता है। इस समस्याओं में भी Life plus syrup को लेने की सलाह दी जाती है। अनियमित पीरियड होना, पीरियड सही समय पर ना होना, 31 दिन से पहले हो जाता है या 35 दिन के बाद होता है, इसे पीरियड मिस हो जाना कहते हैं। लगातार दो से तीन पीरियड मिस हो जाना, इसे अनियमित periods कहा जाता है। बहुत ज़्यादा या कम periods होना, इसे भी अनियमित कहा जाता है। इस समस्याओं में भी Life plus syrup को लेने की सलाह दी जाती है। गर्भाशय की समस्या, गर्भाशय क्षेत्र में दर्द, असामान्य या भारी योनि रक्तस्राव, अनियमित मासिक चक्र, असामान्य योनि स्राव, पेट के निचले हिस्से या मलाशय क्षेत्र में दर्द, मासिक धर्म में ऐंठन बढ़ जाना, संभोग के दौरान दर्द होना, संभोग के बाद रक्तस्राव होना, लंबे समय तक मासिक धर्म होना, पेट में सूजन, कब्ज के समस्या, मल त्याग के दौरान बेचैनी, आवर्तक मूत्राशय संक्रमण, हमेशा थकान और बुखार रहना, इन सभी समस्याओं के लिए भी राहत दिलाने के लिए Life plus syrup को लेने की सलाह दी जाती है। चलिए जानते हैं Life plus syrup के साइड इफेक्ट के बारे में। ऐसे तो Life plus syrup एक आयुर्वेदिक दवा है, ऐसे तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता, फिर भी इसे लेने से पहले कृपया डॉक्टर की सलाह जरूर लें, क्योंकि डॉक्टर हमेशा मरीजों के उम्र, उनकी लिंग, उनकी वजन, उनकी चिकित्सा इतिहास को देखकर ही डॉक्टर कोई भी दवा को सजेस्ट।